Hello friends, welcome to creating wealth. तो आज हम बात करेंगे सालासर टेक्नो एंड विसाका इंडस्ट्रीज के quarterly results के बारे में। देखेंगे दोनों कंपनीज के किस तरीके से जो है Results आते हुए दिखे हैं और आगे आपको दोनों stocks में किस तरीके का जो है रुझान, रुझान देखने को मिल सकता है। बात करें सालासर टेक्नो की, year on year quarter on quarter दोनों तरीके से जो है इसका इनकम जो है बढ़ता हुआ दिखा है। एंड प्रॉफिट की भी अगर बात करेंगे तो year on year quarter on quarter इसका प्रॉफिट भी जो है इस कंपनी का बढ़ता हुआ दिखा है। हाफ ईयरली के हिसाब से भी जो है कंपनी का प्रॉफिट बढ़ता हुआ दिखा है। बात करेंगे सेगमेंट वाइज तो इनका सेगमेंट जो है ईयर ऑन ईयर हालांकि थोड़ा स्टील स्ट्रक्चर जो है डाउन जाता हुआ दिखा है, लेकिन वैसे अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखेंगे तो बढ़िया परफॉर्मेंस जो है आती हुई दिखी है। और उल्टा हुआ है ईपीसी के साथ में। ईपीसी में देखेंगे तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर जो है डाउन गया है, ईयर ऑन ईयर ये बढ़िया किया है। तो देखेंगे तो एक सदा हुआ सा जो है Result आता हुआ दिखा है। कभी स्टील वाला चलता है, कभी ईपीसी चलता है, तो कभी फिर स्टील चलता है, कभी ईपीसी डाउन जाता है। देख सकते हैं आप पहले ही इस तरीके से जो है एक क्लैश जो है देखने को इसमें जो है मिल रहा है। ईपीसी प्रीवियस क्वार्टर में ईपीसी ने बढ़िया परफॉर्म किया, तो यहाँ पे देखेंगे तो ईपीसी अब की बार जो है डाउन जाता हुआ दिखा है। तो ऐसे करके जो है चल रहा है अप डाउन अप डाउन, लेकिन ओवरऑल सेगमेंट वाइज अगर आप देखेंगे तो बढ़िया जो है परफॉर्मेंस इस बार निकल के आई है एक सालासर टेक्नो की तरफ से। तो यहाँ पे अगर बात करते हैं तो स्टॉक का जो अगर चार्ट पैटर्न अगर आप देखेंगे, हालांकि स्टॉक को कोई एक बढ़िया जो है टाइम भी हो चुका है, 2017 में जो है स्टॉक लिस्ट हुआ था, उसके बाद में देखेंगे तो अच्छा खासा इसने एक डाउन नीचे डाउनफॉल भी देखा है। उसके बाद में स्टॉक में एक जबरदस्त तेजी जो है बनती हुई दिखी है। और अब अगर देखा जाए तो स्टॉक जो है 50% की रेजिस्टेंस के आसपास जो है इसने सपोर्ट भी जो है लिया है करीब 245 के आसपास। और ये स्टॉक जिस तरीके से नीचे आया है, मुझे लगता है कि अब जिस तरीके से जो है इसका Result आता हुआ दिखा है, ये दोबारा से जो है तेजी पकड़ता हुआ नजर आएगा। सालासर टेक्नो बढ़िया प्रॉफिटेबिलिटी, अच्छी परफॉर्मेंस इस बार जो है इसने पोस्ट की है। अगर बात करें यहाँ पे तो ईपीएस देखेंगे तो करीब 13 के आसपास की ईपीएस है। स्मॉल कैप कंपनी है, पॉइंट थ्री सेवन की डिविडेंड यील्ड है, 10 की फेस वैल्यू है। एंड साथ के साथ देखते हैं इसकी डिविडेंड रिकॉर्ड एक बार देखेंगे तो रेगुलर जो है डिविडेंड जो है कंपनी दे रही है। 2021 में इसने बोनस भी दिया है वन रेशो वन का। डेप्ट की बात करें तो हालांकि डेप्ट इस पे जो है बिल्कुल बरकरार जो है बनी हुई है। मुझे लगता है आगे जो है डेप्ट का भी रिजोल्यूशन जो है कंपनी करते हुए दिखेगी। प्रमोटर्स एंड पब्लिक के पास में टोटली शेयर होल्डिंग है, कहीं भी F I I D I A का नाम नहीं है इसमें। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इसकी करीब करीब 12% के आसपास की आर ओ ई है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक जरूर करिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। बात करें विसाका की, तो विसाका की अगर बात करेंगे तो ईयर ऑन ईयर तो हालांकि इनकी परफॉर्मेंस बढ़ी है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनकी जो है रेवेन्यू डाउन जाता हुआ दिखा है। सेम देखेंगे तो आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनका प्रॉफिटेबिलिटी भी जो है डाउन जाती हुई दिखी है। ईयर ऑन ईयर इनकी प्रॉफिटेबिलिटी पर जरा सी बढ़ी है, कोई खास जो है प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ती हुई नहीं दिखी है। हाफ ईयरली के हिसाब से देखेंगे तो प्रॉफिटेबिलिटी में जो है एक बढ़िया इजाफा होता हुआ दिखा है।
इनके अगर सेगमेंट की अगर बात करेंगे तो बिल्डिंग प्रोडक्ट वाला जो है quarter on quarter, year on year दोनों तरीके से जो है गिरता हुआ दिखा है। जो बढ़ा है वो है सिंथेटिक ब्लेंडेड यार्न, ये वाला जो बिजनेस है इनका यार्न वाला, ये बिजनेस जो है बढ़ता हुआ दिखा है। मतलब जो है बढ़िया परफॉर्मेंस यार्न वाले से जो है आती हुई दिखी है, टेक्सटाइल वाले सेगमेंट से जो है बढ़िया जो है परफॉर्मेंस आती हुई दिखी है। विशाखा की अगर बात करें तो यहाँ पे एक सदा हुआ सा Result आया, वो Result भी आया, उसी हिसाब से जो है स्टॉक भी एक सदने की बस कोशिश कर रहा है। इससे पहले अगर आप देखेंगे तो अच्छी खासी जो है इसमें रेड कैंडल जो है बनती हुई दिखी है ग्रीन कैंडल के मुकाबले। यहाँ भी उसी तरीके का जो है पैटर्न बनता हुआ दिख रहा है, तीन रेड कैंडल लगातार जो है बनती हुई दिखी है। अब देखना ये होगा कि ये 50% के रेजिस्टेंस के नीचे जाता है, ये यहाँ पे जो है ये सपोर्ट लेता है। अगर ये यहाँ पे अगर सपोर्ट नहीं ले रहा है तो मेरे हिसाब से जो है इसमें बिल्कुल अलर्ट होने की, बिल्कुल अलर्ट होना चाहिए इसमें। अब नीचे का बस एरिया अगर ये काटता है, यहाँ से अगर ये रिवाइव अगर होता है तो बढ़िया है। अगर ये छह सौ, पाँच सौ रुपए के नीचे, अगर ये 580 के नीचे अगर ये जाता है, मेरे हिसाब से जो है अगर ये नीचे अगर 580 के नीचे अगर एक महीने अगर ये रुक जाता है तो यहाँ से आपको निकलने में ही भलाई है, या इस नेक्स्ट बस नवंबर नवंबर और आपको देखना है। अगर ये नीचे अगर निकल रहा है तो यहाँ से जो है अलर्ट हो जाएं, कोई पता नहीं स्टॉक दोबारा से जो है एक डाउनफॉल दिखाने की कोशिश करे। तो हमेशा जो है इसमें अलर्ट रहने की जरूरत है, क्योंकि 50% के रेजिस्टेंस का क्रॉस होने का मतलब है कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ है स्टॉक के अंदर। और अगर ये करीब करीब 530 के अगर नीचे चला गया तो फिर समझ लें कि इसको समय लगता, लग सकता है ऊपर आने के लिए। यहाँ पे अगर बात करेंगे तो इसकी 71 की ईपीएस है, स्मॉल कैप कंपनी है, 2.52 की डिविडेंड यील्ड है, 10 की फेस वैल्यू है। स्टॉक जिस तरीके से गिरा है वो थोड़ा सा एक चिंताजनक है। यहाँ पे अगर बात करेंगे डिविडेंड की तो रेगुलर डिविडेंड जो है कंपनी पे कर रही है। एंड बात करेंगे डेप्ट की तो कंपनी ने बहुत अच्छी खासी जो है डेप्ट कम की है 2020 के मुकाबले 2021 में। यहाँ भी शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर आप देखेंगे तो मोस्टली जो है प्रमोटर्स एंड पब्लिक के पास ही ज़्यादा से ज़्यादा जो है शेयर हैं। एंड यहाँ पे अगर बात करेंगे तो साढ़े सत्रह परसेंट की जो है आर ओ ई है, नॉमिनल सी डेप्ट है कंपनी के ऊपर। बात करें तो यहाँ पे अगर बाई कैंडिडेट जो बन रहा है वो है सालासर, विशाखा भी है, 10-20 रुपए का नीचे आप जो है स्टॉप लॉस लगा के इसको भी जो है बाई कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे बिल्कुल आप देखेंगे पिन पॉइंट है। अगर यहाँ से नीचे गया तो उठने में समय लगेगा, अगर यहाँ से ही रिवाइव किया तो बढ़िया रिवाइवल जो है यहाँ से देखने को मिल सकता है। दोनों को होल्ड किया जा सकता है, लेकिन नीचे का स्टॉप लॉस समझ के, क्योंकि विशाखा बिल्कुल पिन पॉइंट पे चल रहा है यहाँ पे। अगर यहाँ से अगर ये डाउन गया तो इसको समय लगेगा फिर उठने में, क्योंकि इतना डाउनफॉल देखना मतलब समझ सकते हैं आप, एक इसका मतलब ट्रेंड चेंज होने जैसा है। और लगातार तीन कैंडल रेड कैंडल तीन कैंडल जो है बनना एक दिक्कत की बात जो है हो सकती है। तो अपना उसी हिसाब से जो है एनालिसिस अपना भी एक बार जरूर कर लें, उसके बाद ही स्टॉक को बाई सेल या होल्ड करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक जरूर करिएगा, हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे कि और लोग भी जो है Result देख पाएँ। Thank you.